Hello student, welcome to Ashish classes. आज हम लोग, हम लोग एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं। टॉपिक है हमारा Chlorobenzene. ठीक है, तो Chlorobenzene आज हम लोग पढ़ेंगे और Chlorobenzene में सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन। ठीक है, यहाँ पर हम क्या करेंगे, मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन की बात करेंगे, यानी Chlorobenzene को हम कैसे प्रिपेयर करते हैं, यानी कैसे हम लोग बनाते हैं। ठीक है, तो ये टॉपिक हमारे क्लास ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। आगे देख लेते हैं। अब मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन की अगर हम बात कर लेते हैं तो यहाँ पर हम फर्स्ट मेथड पढ़ेंगे। फर्स्ट मेथड है बाय हैलोजिनेशन ऑफ बेंजीन। हम जब बेंजीन का हैलोजिनेशन करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, Chlorobenzene बनेगा। लेकिन कैसे बनेगा, इन सभी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो हैलोजिनेशन ऑफ बेंजीन, अब देखो हैलोजिनेशन कैसे कराएंगे, तो देखो हम जब हैलोजिनेशन ऑफ बेंजीन कराएंगे तो हम क्या करेंगे कि एकदम हॉट बेंजीन ले लेंगे, यानी बिल्कुल गर्म बेंजीन लेंगे, ले लेंगे और उसके ऊपर से क्लोरीन गैस पास कराएंगे। ठीक है, क्लोरीन गैस पास कराएंगे और क्या होगा कि आयरन डस्ट या फिर आयोडीन की प्रेजेंस में। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा कि when, uh, chlorine gas pass over the hot benzene at the presence of iron dust or iodine, then chlorobenzene is formed. तो क्या बनेगा, Chlorobenzene बनेगा जाकर के। ठीक है, फिर से हम समझ लेंगे। यहाँ पर देख लीजिए, एकदम हम लोग हॉट यानी गर्म बेंजीन लेंगे। ठीक है, और आयरन डस्ट, और या तो हम आयरन डस्ट लेंगे या फिर आयोडीन लेंगे, तो इनकी प्रेजेंस में आयरन डस्ट या फिर आयोडीन की प्रेजेंस में जब हॉट यानी बिल्कुल गर्म बेंजीन के ऊपर से ड्राई क्लोरीन गैस पास करेंगे, क्या करेंगे, हॉट बेंजीन के ऊपर से ड्राई बेंजीन जब पास करेंगे तो यहाँ पर जो प्रोडक्ट बनेगा वो बच्चों क्या होगा, वो Chlorobenzene बनेगा। ठीक है, इस तरीके से हम लोग Chlorobenzene को बना सकते हैं। ठीक है, फर्स्ट मेथड समझ में आया होगा। अब देखो नेक्स्ट आता है by action of P C L five on phenol. अब यहां पर क्या होगा, फास्फोरस पेंटाक्लोराइड का एक्शन होगा किस पर, फिनॉल पर। या हम कह सकते हैं कि फिनॉल जब फास्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनेगा, तो यहाँ पर Chlorobenzene बनेगा। देखिए रिएक्शन को देखते हैं।
अब देखो यहाँ पर क्या ले लिया गया, ये हमारा फिनॉल है, ठीक है, फिनॉल है, और ये क्या है, ये हमारा फास्फोरस पेंटाक्लोराइड यानी P C L five. तो जब फिनॉल P C L five यानी फास्फोरस पेंटाक्लोराइड के साथ रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, तो बनाएगा Chlorobenzene प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। यानी इस मेथड से भी हम Chlorobenzene बना सकते हैं। ये भी हमारा मेथड क्या है, Chlorobenzene बनाने का मेथड है। P O C L three बनेगा और एच सी एल बनेगा, ठीक है। तो अगर हम क्या करते हैं, action of P C L five on phenol, जब फिनॉल के ऊपर हम पी सी एल फाइव यानी फास्फोरस पेंटाक्लोराइड का एक्शन कराएंगे तो फिर क्या बनेगा यहाँ पर, यहाँ पर हमें Chlorobenzene मिलेगा, ठीक है। तो ये दूसरा, दूसरा मेथड था Chlorobenzene बनाने का। आगे देख लेते हैं, by decarboxylation of chlorobenzoic acid, अगर हम क्लोरोबेंजोइक एसिड का डीकार्बोक्सिलेशन कराते हैं, ठीक है, क्लोरोबेंजोइक एसिड है और उसका हम डीकार्बोक्सिलेशन कराएंगे तो क्या बनेगा, Chlorobenzene बनेगा। तो यहाँ पर देख लेते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पर क्या है, क्लोरोबेंजोइक एसिड, ठीक है, यहाँ पर आर्थो भी हो सकता है, मेटा भी हो सकता है और पैरा या फिर पैरा और पैरा, ठीक है। तो क्लोरोबेंजोइक एसिड ले लेंगे और उसकी रिएक्शन किससे कराएंगे, एन ए ओ एच के साथ में, एन ए ओ, ठीक है, क्योंकि डीकार्बोक्सिलेशन करा रहे हैं एन ए ओ एच के साथ में, और कैल्शियम ऑक्साइड की प्रेजेंस में हम क्या करेंगे, इसको हीट कर देंगे। तो जैसे ही हम इसको हीट करेंगे तो क्या बनेगा, एक प्रोडक्ट बनेगा सोडियम क्लोरोबेंजोएट। ये जो प्रोडक्ट बना इसे क्या बोलेंगे, सोडियम क्लोरोबेंजोएट बना, ठीक है, यहाँ तक समझ में आया होगा। अब हम सोडियम क्लोरोबेंजोएट को क्या कर देंगे, एन ए ओ एच के साथ फिर से रिएक्शन कराएंगे, कॉपर ऑक्साइड के साथ में प्रेजेंस में हीट करेंगे तो क्या बनेगा बच्चों, तो यहाँ पर बनेगा, यहाँ पर बनेगा C six H five C L यानी Chlorobenzene बनेगा। ओके, नेक्स्ट मेथड आ जाता है गाटरमैन कोच रिएक्शन, ठीक है। गाटरमैन कोच रिएक्शन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, ठीक है। इसमें क्या होगा, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, ठीक है, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड को कॉपर और हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ में हम क्या करेंगे, गर्म करेंगे यानी हीट करेंगे, ठीक है। तो जब हम हीट करेंगे इसके साथ में तो यहाँ पर हमारा प्रोडक्ट क्या बनेगा, Chlorobenzene बनेगा और नाइट्रोजन बनेगा जा करके, ठीक है, यहाँ तक समझ। अब इंपॉर्टेंट रिएक्शन आ जाती है जिसे हम लोग बोलते हैं सैंडमेयर रिएक्शन। इंपॉर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम में नेमिंग रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा पूछी जाती है, ठीक है। तो बाई सैंडमेयर रिएक्शन की अगर हम बात कर लेते हैं तो सैंडमेयर रिएक्शन में क्या होगा, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड, क्या होगा कि बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड को हम क्या करेंगे, क्यूप्रस क्लोराइड हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ 60 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर हम लोग गर्म करेंगे, ठीक, किसको, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड को। तो यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर बनेगा Chlorobenzene और नाइट्रोजन गैस बनेगी। तो यहाँ पर ये जो मेथड थे ये हमारे Chlorobenzene बनाने के मेथड थे, इंपॉर्टेंट मेथड हैं, यहीं से बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे और 100% बोर्ड एग्जाम में बनेंगे। तो I think सबको समझ में आया होगा। Thank you for this class.